नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मैं तृष्णा पर्वतिया SVANIRBHAR प्राथमिक शाला से कक्षा आठ विषय हिंदी की इस वीडियो में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हमने हमारी पिछले वीडियो में हमारा इकाई दो કચ્છ કી શેર में देखा था कि भारत में गुजरात एक अत्यंत रमणीय प्रदेश है और गुजरात में कच्छ जिला यात्रियों के लिए आकर्षण का केंद्र है। और उसमें हमने देखा था कि कच्छ में दो प्रकार के रेगिस्तान हैं, एक छोटा रेगिस्तान और एक बड़ा रेगिस्तान। सामखियाली कच्छ का प्रवेश द्वार है, वह भी हमने चर्चा की थी। सामखियाली से पश्चिम में भचाऊ है और वहाँ से आगे बढ़ते ही गांधीधाम, आदिपुर तथा गोपालपुरी के दर्शन होते हैं। कंडला से दक्षिण में भद्रेश्वर का प्राचीन जैन यात्रा धाम है, बराबर है बच्चों, यह भी हमने देखा था, जो 2500 वर्ष पुराना है और भूकंप में खंडित हो जाने के कारण पुनः निर्माण का कार्य आज भी वहाँ जोरों शोरों से चल रहा है। साथ में हमने देखा था कि समुद्र के किनारे मांडवी भी सुंदर बंदरगाह है, बराबर है। वहाँ राजा का महल और पवन चक्की है, वी आर टी आई ग्राम्य संस्था है। साथ में नारायण सरोवर अति प्राचीन धार्मिक और पौराणिक स्थान है। यहाँ कोटेश्वर मंदिर है। यहाँ से रावण गुजरा था ऐसी मान्यता है और सूर्योदय और सूर्यास्त यहाँ के मुख्य आकर्षण हैं। बच्चों, यहाँ तक हमने हमारे इस इकाई की चर्चा की थी। आज हम हमारे इस इकाई को आगे बढ़ाएंगे और हमारे इस पाठ को समझेंगे और देखेंगे। तो चलो बच्चों, अब हम हमारे इस इकाई की ओर आगे बढ़ते हैं। बच्चों, नारायण सरोवर से आगे ही यात्रा में लखपत आता है, बराबर। नारायण सरोवर से आगे की यात्रा में क्या आता है बच्चों? લખપત आता है, जो अति प्राचीन स्थल है, બરાબર। કહેવાય છે કે નારાયણ સરોવરથી આગળના પ્રવાસમાં લખપત આવે છે, જે અત્યંત પ્રાચીન સ્થળ છે। ગુરુ નાનક की चरण रज से પાવન इस ભૂમિ પર ગુરુદ્વારા है। ગુરુ નાનકની ચરણ રજથી પાવન થયેલી આ ભૂમિ પર ગુરુદ્વારા છે। एक समय का समृद्ध शहर आज जीर्णो अवस्था में होते हुए भी दर्शनीय है, बराबर। जीर्णो अवस्था यानी पुनः निर्माण कहा जाता है કે એક વખતનું સમૃદ્ધ સ્થાન આજે જીર્ણો અવસ્થામાં હોવા છતાંય દર્શનીય છે। यहाँ एक किला है, उसके बगल में पांध्रो ખનિજ સંપત્તિ કે લીએ પ્રસિદ્ધ है। અહીં એક કિલ્લો છે અને તેની નજીકમાં પાંધ્રો ખનિજ સંપત્તિ માટે પ્રસિદ્ધ છે. સાથ ही વિદ્યુત નિર્માણ કા યહ કેન્દ્ર હૈ અને સાથે સાથે વિદ્યુત નિર્માણનું આ કેન્દ્ર પણ છે. બરાબર? यहाँ आप तस्वीर में भी देख ही रहे हो। लखपत से मध्य कच्छ की ओर बढ़ने पर हाजी पीर मुसलमानों के लिए श्रद्धा का केंद्र आता है। અને કહેવાય છે કે લખપતથી બરાબર મધ્ય કચ્છ બાજુ જતા હાજી હાજીપીર મુસલમાનો માટે શ્રદ્ધાનું કેન્દ્ર છે. બરાબર? લખપત સે મધ્ય કચ્છ કી ઓર बढ़ने पर हाजी पीर हाजी पीर मुसलमानों के लिए श्रद्धा का केंद्र आता है। લખપતથી મધ્ય કચ્છ બાજુ જતા હાજી પીર મુસલમાનો માટે શ્રદ્ધાનું કેન્દ્ર છે. યહાં પીર કી મજાર હૈ. મજાર યાની બચ્ચો દરગાહ, મકબરા, બરાબર? અહીં પીરનો મકબરો છે. રેગિસ્તાન કી ઝાંકી યહાં સે હોતી હૈ. અને રણની ઝાંકી અહીંથી જ થાય છે. રાસ્તે મેં માતા કા મઢ નામક ધાર્મિક સ્થાન હૈ. અને રસ્તામાં માતાનું મઢ નામનું ધાર્મિક સ્થળ છે. જહાં નવરાત્રિ કે પર્વ પર પર્વ પર लोग पद पद यात्रा करते हुए श्रद्धा भाव से दर्शनार्थ आते हैं। यानी रास्ते में माता का मढ़ है, बराबर? और इस वजह से लोग नवरात्रि के पर्व पर, यानी नवरात्रि के त्यौहार पर लोग पद यात्रा यानी चलते हुए श्रद्धा भाव से दर्शनार्थ आते हैं, यानी माता जी के दર્શન करने के लिए आते हैं। એટલે કે રસ્તામાં માતાના મઢ નામનું ધાર્મિક સ્થળ છે, જ્યાં નવરાત્રિના પર્વ લોકો પદયાત્રા કરીને શ્રદ્ધા ભાવથી દર્શનાર્થે એટલે કે દર્શન કરવા માટે આવે છે. આગે देखते हो बच्चों, आगे નખત્રાણા પ્રાકૃતિક નજારો કા કેન્દ્ર બના હૈ. અને કહેવાય છે કે આગળ જતા નખત્રાણા કુદરતી દ્રશ્યોનું કેન્દ્ર બન્યું છે. રાસ્તે મેં ચક્સ, પુરેશ્વર મંદિર, વાઢાઈ जैसे मनोहारी प्राचीन स्थान है. और એવું કહેવાય છે કે માર્ગમાં જતા ચક્સ, પુરેશ્વર મંદિર, વાઢાઈ જેવા મનોહર પ્રાચીન સ્થળો છે. आगे देखते हैं बच्चों, अब कच्छ का मुख्य केंद्र भुज आते ही उसके वैभव का परिचय होता है. હવે કચ્છનું મુખ્ય કેન્દ્ર ભુજ, બરાબર, ભુજ આવતા જ તેના વૈભવનો પરિચય થાય છે.
उसमें आईना महल, प्राग महल, टावर, स्वामीनारायण मंदिर, हिल गार्डन, हमीरसर तालाब, भुजिया पहाड़, लोक संग्रहालय, विश्वविद्यालय आदि के दर्शन करके हम आनंद ले सकते हैं। बराबर? क्या कहते हैं कि कच्छ का मुख्य केंद्र भुज आते ही उसके वैभव का परिचय होता है और वहाँ हमें आईना महल, प्राग महल, टावर, स्वामीनारायण मंदिर, हिल गार्डन, हमीरसर तालाब, भुजिया पहाड़, लोक संग्रहालय, વિશ્વવિદ્યાલય આદિ કે દર્શન કરકે હમ આનંદ લે सकते हैं. બરાબર? એટલે કહેવાય છે કે હવે કચ્છનું મુખ્ય કેન્દ્ર ભુજ આવતા જ તેના વૈભવનો પરિચય થાય છે, જેમાં આઈના મહેલ, પ્રાગ મહલ, ટાવર, સ્વામિનારાયણ મંદિર, હિલ ગાર્ડન, હમીરસર તળાવ, ભુજિયો ડુંગર, લોક સંગ્રહાલય, બરાબર, લોક સંગ્રહાલય, વિશ્વવિદ્યાલય વગેરેના દર્શન કરી આપણે આનંદ અનુભવીએ છીએ. सन 2001 के ભૂચાલ ने इसे ખંડિત કિયા. આપણે બધા જાણીએ છીએ કે બે હજાર એકમાં જે ભૂકંપ આવ્યો હતો, બરાબર? तो कहने का मतलब है कि जब 2001 में ભૂચાલ ने इसे खंडित किया, બે હજાર એકના ભૂકંપે તેને ખંડિત કર્યું, तो लोगों ने उस पर उसे नए स्वरूप में पुनः निर्माण करके और सुंदर शहर बना दिया. બે હજાર એકમાં એ ખંડિત થયું, પણ લોકોએ તેને નવા સ્વરૂપે ફરી પુનઃ નિર્માણ કરીને આને વધારે સુંદર શહેર બનાવી દીધું. आगे देखते हैं बच्चों, भुज से उत्तर दिशा की ओर ખાવડા में કાલા ડુંગર है. બરાબર? એવું કહે છે ભુજથી ઉત્તર દિશાએ ખાવડામાં કાલા ડુંગર પર્વત છે. पहाड़ पर चढ़कर रेगिस्तान की झांकी करना एक अनूठा अनुभव है और पहाड़ पर चढ़कर रेगिस्तान की झांकी करना वह भी अपना एक अनूठा अनुभव है. પર્વત પર ચડીને રણનું દર્શન કરવું એ એક અદ્ભુત અનુભવ છે. સરકાર એવં સ્થાનીય જનતા દ્વારા રણોત્સવ કા આયોજન હોતા હૈ. અને કહેવાય છે કે સરકાર અને સ્થાનિક લોકો દ્વારા, વहाँ की सरकार और वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनके द्वारा रणोत्सव का आयोजन होता है. देश भर से लोग यहाँ आते हैं અને એને એના માટે ખાસ કરીને દુનિયા દેશભરમાંથી લોકો અહીં આવે છે. સફેદ રેગિસ્તાન કા देखना એક આનંદદાયી ઘટના है। और सफ़ेद रेगिस्तान को देखना वह हमारे लिए एक बहुत ही आनंददायी घटना है। બરાબર શ્વેત રણને જોવું સફેદ રણને જોવું એ આપણા બધા માટે આનંદદાયક છે. ભુજ સે અંજાર भी जाया जाता है. ભુજથી અંજાર પણ જવાય છે. आगे बढ़ते हुए सुरजन संस्था में यहाँ की प्रजा की हस्तकला का परिचय होता है. जैसे ही, ही हम अंजार भुज से अंजार भी जाया जाता है और वहाँ से आगे बढ़ते हैं तो सृजन संस्था देखने को मिलेगी और वहाँ वहाँ की जो प्रजा है उनके हाथों से बनी हुई हस्तकला का हमें परिचय होता है। बराबर है? यानी उन, उनके हाथों से बनाई गई जो भी वस्तुएं हैं वह देखने को हमें मिलेगी। जेसल तोरक की स्मृति में मंदिर बना है जो ऐतिहासिक स्थान है. અને કહેવાય છે કે સાથે સાથે જેસલ તોરણની સ્મૃતિમાં મંદિર બનેલું છે જે ઐતિહાસિક સ્થળ છે. यहाँ से આદિપુર તથા ગાંધીધામ જા सकते हैं. બરાબર? અને અહીંથી આદિપુર અને ક્યાં જવાય છે? ગાંધીધામ હમ અમે જઈ શકીએ છીએ. सूरजबारी, बच्चों बराबर याद रखना, सूरजबारी नामक संस्था से हमारी कच्छ यात्रा पूर्ण होती है। बराबर? कहाँ से? सूरजबारी नामक स्थल, बराबर, सूरजबारी नामक स्थान से, बराबर, हमारी કચ્છ યાત્રા પૂર્ણ હોતી है. યાની સૂરજબારી નામના સ્થળે અમારી કચ્છ યાત્રા સંપૂર્ણપણે પૂર્ણ થાય છે. જો અવિસ્મરણીય સ્મૃતિયા છોડ જાતી હૈ, જે અવિસ્મરણીય સ્મૃતિઓ એટલે કે યાદ અંકિત કરી જાય છે. કહા જાતા હૈ કચ્છ નહીં દેખા તો કુછ નહીં દેખા. કહેવાય છે કે કચ્છ ન જોયું તો કંઈ જ નથી જોયું. कच्छ गुजरात का गौरव है और दुनिया भर के लोग लोगों के लिए किसी भी मौसम में दर्शनीय एवं आकर्षण का केंद्र है. કહેવાય છે કે કચ્છ ન જોયું તો કંઈ જ નહીં જોયું, બરાબર? કચ્છ ગુજરાતનું ગૌરવ છે. તે સમસ્ત દુનિયાના લોકો માટે કોઈ પણ ઋતુમાં દર્શનીય અને આકર્ષણનું કેન્દ્ર છે. बराबर है बच्चों? सूरजबारी नामक स्थान से हमारी कच्छ की यात्रा पूर्ण होती है, जो अविस्मरणीय स्मृतियां छोड़ जाती है। कहा जाता है कच्छ नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा। कच्छ गुजरात का गौरव है और दुनिया भर के लोगों के लिए किसी भी मौसम में दर्शनीय एवं आकर्षण का केंद्र है। बराबर है? हमने आगे बात करी थी, वैसे ही इस पाठ के अनुवादक हैं महेश भाई उपाध्याय। बराबर है बच्चों? इस पाठ में जो शब्दार्थ दिए गए हैं, शब्दार्थ हम एक बार देख लेते हैं। अनूठा यानी अनोखा, विशिष्ट, रेगिस्तान यानी मरुभूमि, जीर्णोद्वार यानी पुनर्निर्माण, मजार मजार यानी दरगाह, गुरुद्वारा गुरुद्वारा यानी सिखों का धार्मिक स्थल और भूचाल भूचाल यानी भूकंप। बराबर है बच्चों? तो यहाँ हमारा इस, हमारा जो यह इकाई है, इकाई दो कच्छ की सैर, वह हमारा पूर्ण होता है। आपको यह इकाई को अच्छे से एक बार पढ़ना है और हमने जो भी इस इकाई में देखा, जिस विषय की चर्चा की, उसे ध्यान में रखना है। अब हम हमारी अगले अगले वीडियो में मिलेंगे बच्चों। आना बच्चों।